नमस्कार बच्चों, आज हम क्लास सिक्स का वर्कशीट नंबर ट्वेंटी एट करने जा रहे हैं, जो इस साल का सबसे आखिरी वर्कशीट भी है गणित का। हम वर्कशीट करने जा रहे हैं और इससे पहले भी आपको वर्कशीट जो आया था, वो भी प्रायोगिक ज्योमेट्री पे आया था, प्रायोगिक ज्यामिति पे आया था, जिसमें हमने सीखा था ज्योमेट्री बॉक्स में जो इंस्ट्रूमेंट है उसके बारे में परिचय किया था। आज हम वृत्त बनाना सीखेंगे। इसमें देखिए, वृत्त ये दिया हुआ है, वृत्त है। ये वृत्त में क्या होता है, वृत्त का जो बीच में जो हिस्सा होता है, जहाँ से ये समान दूरी पे हम वो करते हैं, ये ठीक बीच वाला हिस्सा होता है, ये ये हिस्सा यहाँ जो वृत्त का केंद्र होता है, जो ये वृत्त का केंद्र है, वह बिंदु है जो वृत्त पर स्थित सभी बिंदुओं से, ये जो यहाँ पे जो बिंदुओं हैं, बिंदु है, उससे समान दूरी पर स्थित केंद्र में है, समान दूरी पर स्थित है। ये समान दूरी को आपस में जोड़ता है तो ये वृत्त कहलाता है। वृत्त का केंद्र वह बिंदु है जो वृत्त पर स्थित बिंदुओं के समान दूरी पर होता है। वो केंद्र में होता है, यानी अंदर होता है, वृत्त के अंदर होता है। अंदर वाले हिस्से को अभ्यंतर कहते हैं, अभ्यंतर भी कहते हैं। आपने अभ्यंतर और बहिर्भाग सीखा होगा तो अभ्यंतर अंदर में होता है। अब त्रिज्या क्या होती है? ये जो वृत्त के केंद्र है, केंद्र से वृत्त के किसी भी बिंदु को मिलाने वाली रेखा को त्रिज्या कहते हैं। त्रिज्या वह रेखाखंड है जो वृत्त के केंद्र को वृत्त पर स्थित किसी भी बिंदु को जोड़ता है। मान लो यह बिंदु है और इसको त्रिज्या से जोड़ दिए, ये मतलब केंद्र से जोड़ दिए, वो आपको कहलाता है त्रिज्या। तो एक वृत्त पे बहुत सारे त्रिज्याएं हो सकते हैं और सबकी लंबाई बराबर होती है। ठीक है बच्चों, अब अगला आता है जो इसमें दिया हुआ त्रिज्या, ये दिया हुआ त्रिज्या है। अब कहलाता है व्यास। व्यास वो बिंदु है जो वृत्त के दो बिंदुओं को आपस में मिलाती है और वह मिलाने वाली रेखा केंद्र से होकर के जाती है। ये ये दो बिंदु ये है, ये है, इसको मिला रही है और केंद्र से होकर के जा रही है। एक बिंदु ये लिए, एक बिंदु ये लिए, इसको केंद्र से जाने वाली रेखा से मिला दिए।
तो उसको कहते हैं हम व्यास। रेखा, व्यास हुआ रेखाखंड जब वृत्त पर स्थित दो बिंदुओं को जोड़ता है और वृत्त के केंद्र से होकर गुजरता है। इसमें दो त्रिज्या होती है, एक त्रिज्या इतनी बड़ी और एक यहाँ से यहाँ तक त्रिज्या और दूसरा त्रिज्या यहाँ से यहाँ तक, तो दो त्रिज्या होती है। तो इसमें व्यास बराबर जो होता है, व्यास बराबर में दो गुने त्रिज्या भी कहते हैं, त्रिज्या का दुगुनी होता है। ठीक है बच्चों, ये इसके बाद हम जो बात करते हैं, अगला जो सवाल अगला है, इसमें देखिए प्रकार की सहायता से आपको रचना करना है। ये प्रकार आपने देखा होगा, ये प्रकार है, इससे पहले परिचय कराया था। ये प्रकार है, इसमें पेंसिल एक साइड में लगता है, तो इसके बीच का जो आप जो ये दोनों के बीच का अंतर पाँच सेंटीमीटर का ले लीजिए। ठीक है, पाँच सेंटीमीटर के अंतर अंदर दोनों के बीच का गैप पाँच सेंटीमीटर का रख लीजिए। अब पेंसिल वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा यहाँ पे आप रखिए, ये वाला हिस्सा, और ये वाला हिस्सा इस किनारे पे लेकर के चारों साइड घुमा दीजिए, तो ये सर्कल बन जाएगा जिसकी त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है। तो आपने क्या किया है वो स्टेप उसी हिसाब से लिखना है। सबसे पहले आप प्रकार को पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या के लिए खोलिए, खोल लिया, पाँच सेंटीमीटर खोल लिया। अब वो किसी बिंदु पर, वो बिंदु पर ये पेंसिल डालिए, मतलब नोक वाला हिस्सा रखिए, छिली हुई पेंसिल को कागज़ पर वो बिंदु अंकित कीजिए, पहले वो लिख दीजिए और वहाँ पे प्रकार का नोक रखिए और उसके सहायता से और चारों ओर उसको घुमा दीजिए तो वृत्त बन गया। ठीक है, अब दूसरा सवाल दिया हुआ है, दो केंद्र सी पर साढ़े चार सेंटीमीटर त्रिज्या का वृत्त बनाइए। तो अब इसमें साढ़े चार सेंटीमीटर इसको खोलना है और यहाँ पे पहले से सी बिंदु दिया हुआ है, सी बिंदु आप मार्क कर लेंगे और वहाँ से साढ़े चार ये वाला हिस्सा, पॉइंटेड वाला हिस्सा यहाँ रखेंगे और पेंसिल वाला हिस्सा इस साइड से लेकर के घुमा देंगे, तो ये आपका वृत्त बन जाएगा। अब अगला आगे क्या कह रहा है, पी क्यू आर इस प्रकार अंकित कीजिए कि पी वृत्त के अंदर आंतरिक भाग में हो, पी वृत्त के अंदर यह वृत्त है तो वृत्त के अंदर वाले हिस्से में पी हो, तो ये पी डाल देना, कहीं भी डाल सकते हैं।
क्यू वृत्त पर हो, वृत्त के किसी बिंदु पर क्यू डाल दीजिए और आर बाहर में हो, आर बाहर ले लीजिए, तो ये इस तरह से बनाए। तो रचना के पद भी वही, सबसे पहले हमने क्या लिया, साढ़े सेंटीमीटर लिया, उसके बाद अंतर मतलब साढ़े चार सेंटीमीटर खोल करके और सर्कल बना लिए। फिर पी हिस्सा अंदर में लिए, क्यू वाला हिस्सा वृत्त पर लिए और आर वाला बाहर लिए। तो जैसे जैसे किए वही रचना के पद होते हैं, घबराने की बात नहीं है। अब आपको करना है प्रकार की सहायता से तीन सेंटीमीटर की त्रिज्या का एक बनाइए, तो इसके बीच में तीन सेंटीमीटर गैप लेकर के और चारों साइड यहाँ पे पेंसिल का नोक रखेंगे, ये वाला हिस्सा रखेंगे और ये चारों साइड लेकर के इस तरह से घुमा देंगे चारों साइड, तो ये बन जाएगा वृत्त। अब अगला है एक ही केंद्र पर तीन सेंटीमीटर और पाँच सेंट पाँच पॉइंट, तो एक बार तीन सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर के तीन सेंटीमीटर लेकर के इसके चारों ओर घुमा देंगे तो यह बन जाएगा। अब केंद्र वही रखना है, चेंज नहीं करना है। अब कह रहा है जो कि पाँच सेंटीमीटर लेकर के पाँच पॉइंट पाँच, अब थोड़ा सा और मुंह खोलिए, पाँच पॉइंट पाँच लेकर के चारों साइड घुमा दीजिए, तो ये दो वृत्त बन गया, जिसको संकेंद्री वृत्त भी कहते हैं, समान केंद्र है जिसको, जिसका। इसी तरह अगला जो सवाल है जो दिया हुआ है आपके लिए, एक वृत्त बनाइए और एक्स वाई जेड इस प्रकार अंकित कीजिए कि एक, एक वृत्त बना लीजिए। आपको ये इसमें कोई माप नहीं दे रहा है, कहने के लिए दिया हुआ है, तो ये एक वृत्त बना लिए। अब कह रहा है एक्स वाई जेड इस प्रकार अंकित कीजिए, एक्स वृत्त पर हो तो एक बिंदु यहाँ पे एक्स ले लिए, वाई वृत्त के अंदर है, वाई वृत्त के अंदर है, और जेड कोई बिंदु ले लिए और जेड बाहर ले लिए। ठीक है, ये था आज का वर्कशीट। अब जल्दी से बना करके भेजिए आने वाले साल के लिए। हैप्पी न्यू ईयर। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।